सौरभ, लेकिन अब अब इस एनकाउंटर के बाद, क्योंकि आठ पुलिसकर्मियों की हत्या के बाद जो पूरा पुलिस महकमा था, जो तमाम पुलिसकर्मी थे, जो कानून की रक्षा के लिए आप खुद को मुस्तैद रखते थे, उनके मनोबल पर एक बड़ा असर पड़ा था। लेकिन आज लग रहा, लग रहा है कि इस विकास दुबे के इस खात्मे के बाद एक बार फिर से उनका जो मनोबल है वो वापस आया होगा।
गायत्री, मैं आपको रोक रहा हूं। गायत्री, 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 अगर आपको आवाज आ रही हो मैं आपको रोकना चाहूंगा। यहाँ बम बरामद हुए हैं और बम बरामद हुए हैं। गायत्री इस समय स्पॉट पे है, यहाँ पर एक घर से बम बरामद हुए हैं। हम आपको रोकना चाहेंगे दर्शकों को सबसे बड़ी खबर News18 देने जा रहा है।
जी जी सौरभ, दिखाइए दिखाइए।
यहाँ पर बम बरामद हुए हैं, अभी फिर से तलाशी की गई। गायत्री, मैं उस स्पॉट पे पहुंच रहा हूं जहां से बम बरामद हुए हैं। मैं आपको दिखा दूं कि यहां से अभी बम बरामद हुए हैं और पुलिस ने इस बात की पुष्टि भी की है कि फिर से तलाशी ली गई, यानी जो विकास दुबे से पूछताछ की गई थी। कहां पर है? अंदर है। ये, ये वो घर है, देखिए गायत्री, आ, ये, ये, ये देखिए, यहां पंचायत घर, ग्राम पंचायत घर है जहां से ये बम निकले हैं। ये गाड़ी है, कहां पर है? ये, ये, ये वो बम है। गायत्री तस्वीरों में दिखाइए दर्शकों को, ये, ये वो बम है।
हम्म,
गायत्री, अगर आपको तस्वीरें मिल रही हो, दर्शकों तक पहुंचाया जाए इन तस्वीरों को कि ये वो बाल्टी के अंदर बम है, देसी बम है।
हाँ सौरभ, आप दिखाइए।
ये वो तस्वीर है गायत्री, देखिए जरा, ये बाल्टी के अंदर देसी बम पड़े हुए हैं, तीन देसी बम है। गायत्री तस्वीरें देख सकते हैं, दर्श-, दर्शक देख सकते हैं। और ये कहां से मिले हैं मैं आपको दिखा दूं, ये पंचायत भवन है, ये पंचायत भवन है, यहां पर से ये बरामद हुए हैं। ये अच्छा अच्छा गायत्री, इस कमरे से बरामद हुए हैं,
हम्म
ये उसी के नाम से है। गायत्री, हमारे साथ पुलिस, पुलिस, पुलिस अधिकारी मौजूद हैं, पहला पुलिस अधिकारी मौजूद है। सर ये क्या बताइए, किस तरीके की तलाश की, कहां से बम ये मिले, किस तरीके की तलाश की थी आपने?
आज ये जो संबंधित विभाग वाले आए हुए हैं, राशन विभाग के, इनके साथ मिलकर के हम लोग यहाँ तलाशी ले रहे थे।
हाँ, हाँ।
तो इसी दौरान आप सब लोग थे, हम लोग थे, तो एक डिब्बे में रखा हुआ प्राप्त हुआ है, जिसके लिए बीडीएस को सूचना दे दी गई है, आगे कार्रवाई की जा रही है।
क्या सर लग रहा है कि कॉम्बिंग अगर की जाएगी तो आगे भी काफी बम मिल सकते हैं?
नहीं, कॉम्बिंग हमारी बराबर चल रही है, हर जगह चल रही है। जिस हिसाब से हम लोग को सूचनाएं मिल रही है, प्रकार वो पूरा प्रयास किया जा रहा है और जो भी होगा आपको अवगत कराया जाएगा।
सर कितनी पुलिस टीमें अभी बराबर यहां पर मौके पर हैं, आप यहां पर मौके पर हैं?
आ, हमारे करीब तीन चार टीमें काम कर रही हैं यहाँ मौके पे।
अच्छा, अच्छा ये बताइए, गल्ले की जगह पर जहां पर सरकार राशन भेजती है कि वो लॉकडाउन में गरीबों को मिले, वहां पर बम का क्या काम?
ये विकास दुबे का जो नौकर है, जो अभी अरेस्ट किया गया है, उर्सला हॉस्पिटल में है, ये उसके नाम से राशन गल्ले की, जैसे कि आप लोग बता रहे हैं, उसी के नाम से है। और ये पूरा जितना साम्राज्य सब उसी के पास है।
क्या, क्या नाम है उसका? क्या नाम है उसका?
क्या नाम है उसका? दयाशंकर। दयाशंकर अग्निहोत्री।
दयाशंकर जो अरेस्ट हुआ है। गायत्री, दर्शकों को सबसे बड़ी बात बताएं,
दयाशंकर अग्निहोत्री।
हम्म
दयाशंकर जो अरेस्ट हुआ है राशन विभाग के अधिकारी हैं। सर यहां पर तो अनाज रखना चाहिए, बम का क्या काम भाई?
ये तो बिल्कुल सही बात है आपकी यहाँ अनाज के बीच में बम छुपा के रखा गया था जो कि पुलिस द्वारा जब्त कर लिया गया।
अच्छा, ये बताइए कि आप लोगों ने यहाँ जांच की, यहाँ से बम मिला, तो क्या लगता है कि ये बम उसी लिए था, उस रात के लिए, काली रात के लिए इस्तेमाल करना था?
इस पे हम कोई कमेंट नहीं कर सकते।
गायत्री, दर्शक देख सकते हैं कि यहाँ पर जो बम मिले हैं वो अभी बमों के मिलने का सिलसिला जारी है।
हम्म
मतलब सोचिए कि कितने बड़े पैमाने पर पुलिस पे हमला करना चाह रहे थे। ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितने बड़े पैमाने पर गायत्री पुलिस पर हमला करना चाह रहे थे। और ये पंचायत भवन है जहां पर विकास का जलजला था, विकास की दहशत थी, और यहां से अब पूरा अनाज ले जाया जा रहा है।
हम्म
ये वो अनाज था जो।
बिल्कुल सौरभ, और ये ये तस्वीरें और ये देसी बम उसके खात्मे के बाद भी मिलना ये बताता है कि किस तरीके से लगातार वो न सिर्फ अभी तक अपने मंसूबों को अंजाम दे रहा था, अगर जिंदा रहता तो वो आगे भी अपनी अपराध की दुनिया को कायम करने की पूरी कोशिश करता, अगर उसको मदद मिलती, संरक्षण मिलता, क्योंकि संरक्षण की बदौलत ही वो इस तरीके से फलता फूलता आया। और आज हालांकि आखिरकार विकास दुबे मारा गया मुठभेड़ में। हालांकि इस एनकाउंटर को लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, लेकिन विकास दुबे का मारा जाना कितना जरूरी था ये तमाम चीजें बताती हैं। उसके घर से, घर के बराबर में जो पंचायत भवन है, बताया जा रहा है कि उसके नौकर के नाम से था वो पंचायत भवन, और वहां से एक के बाद एक देसी बम मिले हैं। इससे पहले जहां से पुलिस टीम पर हमला किया था विकास दुबे और उसके साथियों ने, वहां से भी हथियारों का एक बड़ा जखीरा मिला था। किस तरीके से बारूद और हथियारों को छिपाकर रखा गया था, उसने पहले से ही पूरी तैयारी की हुई थी, अपने पूरे घर को किलेबंदी में तब्दील कर दिया था, किले में तब्दील कर दिया था, बंकर बनाए हुए थे कि अगर उस पर कोई भी नजर उठाने की कोशिश करता है या उसके खिलाफ किसी भी तरीके का प्रशासनिक एक्शन होता है तो वो किस तरीके से उससे निपटेगा, किस तरीके से वो उन पर हमला करेगा। और कुछ किया भी था उसने। कुछ इसी तरीके से 2 जुलाई की रात जब पुलिस टीम पहुंची थी उसको गिरफ्तार करने के लिए, तो उसने पुलिस टीम पर हमला किया था। 8 पुलिसकर्मी शहीद हो गए थे और लगातार कई थानों की फोर्स पूरे उत्तर प्रदेश में जगह जगह उसके साथियों को भी तलाश रही थी, उसे भी तलाश रही थी। 5 साथी उसके एनकाउंटर में मारे गए थे, पांच की गिरफ्-, छह की गिरफ्तारी हुई थी और अभी भी 16 लोग ऐसे हैं विकास दुबे के जिनको तलाशा जाना बाकी है। एक बार ये तस्वीरें भी हम आपको दिखा दें। ये देखिए वही गाड़ी है जिसमें सवार था विकास दुबे, उसके अगल बगल में पुलिसकर्मी मौजूद थे।